हेलो, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे 25 जनवरी को जो है वो संपूर्ण भारत में जो है वो मौसम किस प्रकार से रहने वाला है, किन राज्यों में जो है वो अगले 24 घंटे के दौरान बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले जो है वो अगर हम मौसमी सिस्टमों की बात करें तो एक स्ट्रॉन्ग डब्ल्यूडी जो कि उत्तर पश्चिमी भारत के पर्वतीय राज्यों के पास में बना हुआ है और इसके अलावा एक अन्य पश्चिमी विक्षोभ जो कि अफगानिस्तान के आसपास बना हुआ है, जो कि उनतीस तारीख के आसपास जो है वो भारत के पर्वतीय राज्यों के आसपास पहुंचेगा। और एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन सर्कुलेशन जो है वो चक्रवाती हवाओं का जो क्षेत्र है वो राजस्थान के मध्य भागों के आसपास में बना हुआ है और एक एंटी cyclone जो है वो पश्चिम बंगाल और इसके आसपास के भागों पे बना हुआ है। तो इन सभी सिस्टमों के चलते एक ट्रफ भी जो है वो पंजाब से लेकर के राजस्थान के मध्य भागों से होते हुए गुजर रही है। तो इन सभी मौसमी सिस्टमों से अगले 24 घंटे के दौरान जो है वो हरियाणा, पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ साथ मध्य प्रदेश और राजस्थान के पूर्वी भागों में कुछ स्थानों पर एक्टिविटी होने की संभावना रहेगी। अगर हम पर्वतीय राज्यों की बात करें तो पर्वतीय राज्यों में जो है वो गिलगित पाकिस्तान, श्रीनगर, जम्मू कश्मीर के जो इलाके हैं, लेह, लद्दाख, इन क्षेत्रों में जो है वो मध्यम से तेज़ बर्फबारी होने की संभावना रहेगी। ऐसे ही जो है वो उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के जो ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं, यहाँ पे बर्फबारी की संभावना रहेगी, जबकि निचले इलाकों में जो है वो बारिश होने की संभावना इन क्षेत्रों में काफ़ी तेज़ बारिश भी इन क्षेत्रों में कई स्थानों पर ओलावृष्टि जैसी गतिविधियाँ इन क्षेत्रों में देखने को मिलेगी। और इसके अलावा जो है वो अगर हम पंजाब की बात करें तो आप देखेंगे कि पंजाब के कुछ इलाकों में जो है वो बारिश की संभावना रहेगी, जिसमें अगर हम बात करें पठान, पठानकोट, गुरदासपुर, होशियारपुर, जलंधर, रूपनगर, लुधियाना, पटियाला, चंडीगढ़ के आसपास इन क्षेत्रों में बारिश होने की संभावना रहेगी, जबकि फिरोजपुर और फजिलका, बठिंडा के आसपास ये जो क्षेत्र हैं यहाँ पे क्लाउड रहेगा, लेकिन बारिश की संभावना इन क्षेत्रों में कम नज़र आ रही है। इसके अलावा अगर हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में जो है वो अगले 24 घंटे के दौरान जो है वो ज़्यादातर इलाकों में जो है वो वेदर एकदम साफ रहेगा। हालाँकि पूर्वी राजस्थान के भागों में और उत्तरी राजस्थान के भागों में जो है वो क्लाउड रहेगा इन क्षेत्रों में, और पूर्वी राजस्थान के अलवर और भरतपुर के आसपास कुछ एक्टिविटी इन क्षेत्रों में, धौलपुर इन क्षेत्रों में हल्की लाइट रेन के रूप में देखी जा सकती है। राजस्थान की अगर हम बात करें तो राजस्थान से जो है वो चूरू डिस्ट्रिक्ट से जो है वो हमारे एक पुराने व्यूवर्स हैं, जिसका मैं नाम लेना चाहूँगा, सुखराम जी तेतरवाल जो है वो हमें काफ़ी बार कमेंट करके पूछते रहते हैं कि जो है वो चूरू में जो है वो हमारा वेदर पिछले काफ़ी दिनों से लगातार कमेंट कर रहे हैं, तो उनको हम बता देना चाहते हैं कि आपके चूरू डिस्ट्रिक्ट में जो है वो अभी बारिश की संभावना नहीं है और 29 जनवरी के आसपास जो है वो फिर से एक डब्ल्यूडी आएगा। उस दौरान जो है वो राजस्थान के काफ़ी ज़िलों में बारिश होने की संभावना रहेगी उनतीस और 30 जनवरी को। तो उस दौरान जो है वो चूरू के भी कई इलाकों में बारिश होने की संभावना है। तो अभी जो है वो चूरू में बारिश की संभावना अगले तीन चार दिन के दौरान नहीं है और उनतीस के बाद जो है यहाँ पे बारिश हो सकती है। इसके अलावा अगर हम हरियाणा की बात करें तो हरियाणा के अंतर्गत जो है वो कुछ पश्चिमी भागों को छोड़ करके शेष भागों में जो है वो अगले कुछ घंटों के दौरान यहाँ पे, यानी कि अगले 24 घंटों के दौरान बारिश की संभावना रहेगी, जिसमें जो है वो पंचकुला, अम्बाला, यमुनानगर और कुरुक्षेत्र के आसपास जो है वो यहाँ पे अच्छी खासी बारिश की एक्टिविटी देखी जाएगी। जबकि जो निचले इलाके हैं, यानी कि पानीपत, सोनीपत, रोहतक, रेवाड़ी, गुरुग्राम, पलवल, फरीदाबाद, इन क्षेत्रों में जो है वो लाइट रेन रहेगी दिल्ली, एनसीआर और आसपास के भागों में। जबकि हरियाणा के जो सिरसा, हिसार और भिवानी के आसपास के जो इलाके हैं, यहाँ पे बादल रहेंगे, लेकिन बारिश की संभावना इन क्षेत्रों में नहीं है। इसके अलावा अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ मध्य उत्तर प्रदेश के भी इलाकों में जो है वो बारिश की संभावना रहेगी, जिसमें अगर हम बात करें तो ललितपुर, झांसी और जो एटा, इटावा, आगरा और मथुरा, अलीगढ़ और गाजियाबाद के जो इलाके हैं, यहाँ पर भी जो है वो लाइट रेन हो सकता है। इसके अलावा जो आंतरिक इलाके हैं, यानी कि हमीरपुर, कानपुर और फतेहपुर, लखनऊ, लखीमपुर, शाहजहाँपुर, बरेली, इन क्षेत्रों में भी जो है वो लाइट टू मॉडरेट रेन कुछ स्थानों पे देखी जा सकती है। जबकि मॉडरेट रेन जो है वो मुरादाबाद, बरेली, बिजनौर, मेरठ और सहारनपुर और मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद, इन क्षेत्रों में जो है वो कुछ तेज़ बारिश का झोंका जो है वो इन क्षेत्रों में देखने को मिल सकता है। और ये एक्टिविटी जो है वो कल के बाद जो है वो वापस से कम होना शुरू हो जाएगी और फिर से जो है वो उनतीस जनवरी को जो है वो हरियाणा, पंजाब, राजस्थान के साथ एक बार फिर से जो है वो उत्तर प्रदेश के भी कई क्षेत्रों में अच्छी बारिश की एक्टिविटी देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश के भी कुछ इलाकों में बारिश की संभावनाएँ नज़र आ रही है, जिसमें अगर हम बात करें इंदौर, देवास, भोपाल, सागर से लेकर के ग्वालियर, शिवपुरी, दतिया, इन क्षेत्रों में कुछ स्थानों पे जो है वो हल्की वर्षा के रूप में कई स्थानों पे बारिश की एक्टिविटी देखने को मिलेगी। तो इसके अलावा जो है वो अगर हम बात करें दक्षिण भारत की तो दक्षिण भारत में भी कुछ स्थानों पे बारिश होने की संभावना अगले 24 घंटे के दौरान नज़र आ रही है, जिसमें केरल के काफ़ी क्षेत्रों में जो है वो लाइट टू मॉडरेट रेन होने की संभावना है। और साथ में जो है वो कर्नाटक के जो और महाराष्ट्र के जो आंतरिक इलाके हैं, यहाँ पे कुछ स्थानों पे बारिश हो सकती है, यानी कि मैसूर, मंगलूर, और आसपास के जो इलाके हैं, इन स्थानों पे जो है वो शिवमोगा के आसपास जो है वो हल्की वर्षा देखी जा सकती है। और महाराष्ट्र में भी जो है वो औरंगाबाद, सोलापुर के आसपास कुछ एक्टिविटी यहाँ पर भी देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो है वो भारत के शेष राज्यों में जो है वो एक्टिविटी जो है वो यहाँ पे कुछ स्थानों पे बादल ज़रूर रहेंगे मध्य भारत के इलाकों में, लेकिन इसके अलावा जो शेष भागों में जो है वो क्लाउड के बीच में जो है वो वेदर ड्राई रहेगा, यानी कि बारिश की संभावना इन क्षेत्रों में नहीं रहेगी। तो इस प्रकार से जो है वो अगले 24 घंटे के दौरान भारत के तमाम राज्यों में जो है वो मौसम रहने वाला है। तो आप लगातार हमारे साथ जुड़े रहिए, हम आपको अपडेट करते रहेंगे आपके क्षेत्र के मौसम के बारे में। धन्यवाद, नमस्कार।